जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the Krishna classes में। तो दोस्तों अभी अभी अपडेट आ चुकी है ukpsc से। तो दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी और ukpsc से संबंधित सभी प्रकार की अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आपको बता देता हूं मैं, यहाँ पे जो ये अधिशासी अधिकारी कर एवं राजस्व निरीक्षक ईओ का जो एग्ज़ाम का हुआ था, कब हुआ था एग्ज़ाम, यहाँ पे लिखा गया है 26 नवंबर को, ठीक है। और रिजल्ट कब आया था, 20 मार्च को। तो इसका दोस्तों सत्यापन होना है 1-2 अप्रैल को। सभी से मैं बता देता हूँ, फिर से बता देता हूँ, 1-2 अप्रैल को सत्यापन आपका होना है, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने रोल नंबर वाइज दिया है, एक को साढ़े नौ बजे कौन आएंगे, ठीक है, एक को डेढ़ बजे कौन आएगा, ठीक है, और दो को साढ़े नौ बजे कौन आएगा, दो को डेढ़ बजे कौन आएंगे। तो ये दोस्तों पूरा शेड्यूल है, ये आप सभी लोग अपने अपने रोल नंबर देख ही लीजिए। और रोल नंबर देखने के बाद उस समय पर और समय से पहले हो सके तो आपको जाना है। और ये सारा यहाँ पे दोस्तों ये इस तरह से आपको क्या है, दो दो सेट लेके जाने हैं। ये यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लिखे गए हैं, ठीक है, इसको भी आपको दोस्तों अच्छे से देख लेना है, ठीक है। तो ये तो हो गया दोस्तों पूरा अपडेट। अब बात करते हैं दोस्तों जो एग्रीकल्चर वाले हैं उनका क्या होगा। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ, सबसे पहले तो बता देता हूँ कि जो अभी ये एग्ज़ाम है वो क्यों नहीं हो रहे। देखो दोस्तों, आप सभी को पता है ukpsc क्या है, एग्ज़ाम करवाता है, ठीक है, सभी को पता है, main body ukpsc exam ukpsc करवाएगा। लेकिन जो एग्ज़ाम में सहायता करते हैं वो कौन करता है दोस्तों, एक तो पुलिस करता है और दूसरा टीचर करते हैं, स्कूल्स और टीचर। अब क्या है, टीचर की भी ड्यूटी है इलेक्शन में, पुलिस की भी ड्यूटी है इलेक्शन में। तो भाई जब भी ड्यूटी लगी है और साथ ही साथ इनकी ट्रेनिंग होनी है, तो दोस्तों एग्ज़ाम कैसे होगा, ये थोड़ी सी क्या हो जाती है, व्यवस्था में यहाँ दिक्कत आ जाती है। तो दोस्तों अभी एग्ज़ाम नहीं होने के, और ये आपको पता है नए नोटिफिकेशन अभी नई विज्ञप्तियाँ आती ही नहीं है। तो अब क्या बचता है, अब बचता है दोस्तों ukpsc की जो कर्मचारी है वो क्या करेंगे, वो करेंगे डीवी, ठीक है, जितने भी है सबकी डीवी होगी अभी 19 तक दोस्तों आपकी क्या है, डीवी होनी है, ये मैं बता देता हूँ। अब बात करते हैं 23 अप्रैल की। 23 अप्रैल को 19 को तो हो रहे एग्ज़ाम ख़त्म, सॉरी इलेक्शन ख़त्म, uttrakhand के एग्ज़ाम मान लो, इलेक्शन 19 के बाद दोस्तों 20 में एक दिन लग ही जाता है, ठीक है। दूर दूर दराज के जो लोग हैं शाम तक घर आएंगे, फिर घर के बाद अपना गांव निकलेंगे जो टीचर लोग हैं, ठीक है। 20 के बाद क्या है, 2-3 दिन की सब लोग छुट्टी कर देते हैं, 2-3 दिन की छुट्टी हो जाएगी तो 23 हो जाएगा। अब 23 से 26 दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है एग्ज़ाम नहीं होंगे। बाकी दोस्तों ukpsc चाहेगा, ठीक है, क्योंकि तब तक टीचर तो अवेलेबल हो जाते हैं, ऐसा नहीं है कि टीचर अवेलेबल नहीं होंगे, तो ukpsc चाहेगा एग्ज़ाम हो सकते हैं। तो आपको करना क्या है, प्रिपरेशन करनी है, बहुत अच्छे से करनी है, क्योंकि अगर आपने पढ़ाई नहीं तब और एग्ज़ाम हो गए फिर, फिर क्या होगा।
फिर कहाँ जाओगे, कहाँ से उस समय को वापस लेके आओगे? तो दोस्तों आपको पढ़ाई ज़रूर करनी है, ठीक है। ये हो सकता है एग्ज़ाम ना हो, ठीक है, ये अपडेट दोस्तों मैं आपको दे रहा हूँ, बट आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी है, पढ़ाई को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। आपका नुकसान अगर हो गया तो दोस्तों आप उस समय को फिर से नहीं लेके आ सकते, ठीक है। क्योंकि कुछ मैसेज मैंने देखे अभी ग्रुप में, मेरे को भी आए हैं, वो खुश हो रहे हैं कि तेईस को भी एग्ज़ाम नहीं होगा, अब हम थोड़ा आराम से पढ़ेंगे, अब इलेक्शन में जाएंगे। तो दोस्तों फोकस इलेक्शन में नहीं करना, इलेक्शन में आप करिए, जाइए, आपको पता है अभी तक क्या हुआ, ठीक है। वोट आपको किसको देना है पता है, टिहरी के लोगों को सबको पता है वोट किसको देना है, एक ही नाम है bobbypanwar, ठीक है, जिसने हमारे लिए लाठी खाई, जिसने हमारे लिए जगह जगह हमारी आवाज़ों को रखा, हमारी आवाज़ों को उठाया, ठीक है, जिसने यूके ट्रिपल एस सी जैसे बड़े जो गिरोह थे उनको पकड़वाया, जिसने ukpsc के चतुर्वेदी को पकड़ाया, तो ये सब कुछ, ये सब कुछ जिसने क्या उस इंसान का ही हक है दोस्तों। अगर वो उठा है तो वहाँ से हमारी आवाज़ सशक्त होके जाएगी। जिसने हमें लाठी मारी उसे तो सवाल ही नहीं बनता वोट देने का। वो कहाँ था, वो इंसान कहाँ था जिसने हमें क्या है लाठी मारी अभी। बाकी दोस्तों ऐसा है, कोई दिक्कत नहीं है, सेंट्रल पे जिसकी सरकार आनी है वो आनी है, लेकिन वहाँ के लिए उस इंसान तक पहुँचने के लिए बॉबी भाई जैसे लीडर को वहाँ तक जाना आवश्यक हो जाता है, ये आवश्यक बन जाता है। और हमारे लिए जो हमारी आवाज़ सुन सकता है वो एक ही नाम है दोस्तों, बॉबी भाई। तो इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है, आप कहीं भी हो, uttrakhand के किसी भी क्षेत्र में हो, युवा आप लोग दोस्तों आइए बाईस मार्च यानी कल, ठीक है, यहाँ पे बॉबी भाई का नामांकन है। और अगर आप देहरादून में हैं तो आप ज़रूर आइए दोस्तों और नामांकन में जाइए, ठीक है, क्योंकि आप सभी युवाओं की ज़रूरत है, ठीक है। और हर घर में जितने भी दोस्तों टिहरी क्षेत्र के लोग हैं, अगर आपके घर में वोट मांगने आते हैं तो एक प्रश्न ज़रूर कर लेना उनसे, जब हमारे बच्चों को देहरादून में लाठी पड़ रही थी, भ्रष्टाचारियों को बाहर खुला घुमाने भेजा जा रहा था, ठीक है, और हमारे बच्चों को लाठी पड़ रही थी, तो तब तुम कहाँ थे? चाहे वो कोई भी हो, किसी भी सरकार का हो, मैं पर्सनली नहीं बताऊंगा, लेकिन ये प्रश्न उनसे ज़रूर पूछना, ठीक है। वो समय उनका था, उस सरकार का समय था, ठीक है, उसने जो करना था उसने किया। अब समय आपका है दोस्तों, वोट ज़रूर देना है, ठीक है। आपका एक वोट पूरे uttrakhand की किस्मत बदल सकता है। तो इसको दोस्तों ज़रूर आपको देना है। मेरा भी पहला वोट है, मैं पहला वोट दूंगा दोस्तों, लेकिन दूंगा और सही जगह दूंगा, ठीक है। परिणाम दोस्तों अवश्य हमारा होगा अगर हम सब मिलके आगे बढ़ेंगे इस सच्चाई के साथ और इस बेईमानी भ्रष्टाचारी को ख़त्म करते हुए, चाहे वो भू कानून का मुद्दा हो, चाहे वो न्याय दिलाने का, हमारी माताओं बहनों को न्याय दिलाने का मुद्दा हो, हमारे को दोस्तों क्या है, आगे आना है, ठीक है। और uttrakhand में 22 मार्च को दोस्तों नामांकन होना है बॉबी भाई का, वहाँ पे जाना है। अगर उन्होंने वहाँ के लिए, हमारी बातों के लिए, हमारी बातों को मजबूती के लिए खड़ा होना है तो हमारा दोस्तों हक बनता है कि हम उनका समर्थन करें, क्योंकि आज तक उन्होंने हमारी हर एक बात को बहुत अच्छे से, बहुत सशक्ति के साथ चु-, एक चुनौतीपूर्ण ढंग से रखा है, ठीक है। हमारे लिए डंडे खाए हैं, ठीक है। हर जगह लोगों ने, कई लोगों ने उनको ये बोला, ये वो कर रहा है, राजनीति कर रहा है, लेकिन नहीं, उन्होंने हमेशा हमारी बात रखी, उन्होंने उन सब की सुनी, ठीक है, सबकी। वो रात रात को हमारे साथ, हमारी लड़ाई में, हमारे भ्रष्टाचारों की लड़ाई में कौन खड़ा था? एक नाम, bobbypanwar, ठीक है। जब वो 300 250 दिन वहाँ पे धरना स्थल पे बैठा, उनकी मांग पूरी नहीं की, आज तक सीबीआई की जांच नहीं हुई। इतने बड़े मैटर में पूरे जो गिरोह था वो बाहर घूम रहा है, खुला घूम रहा है, लेकिन सीबीआई की जांच नहीं हुई, ठीक है। और दोस्तों क्या होना था, कई चीज़ें होनी थी, ठीक है, चाहे यूके ट्रिपल एस सी हो, ukpsc, इन स्तरों पे कई जांचें होनी थी, कई बड़े नाम बाहर आने थे, चाहे वो न्याय हो माताओं बहनों के साथ, वहाँ पे भी दोस्तों बहुत चीज़ें होनी थी। तो जब इतना कुछ गलत हो रहा है तो वहाँ सेंट्रल तक एक आदमी ऐसा चाहिए जो हमारी आवाज़ को पहुँचा सके, ठीक है। वहाँ तक जो आवाज़ पहुँचा सकता है वो वही हो सकता है जो आज तक हमारे साथ लड़ा है, वो कभी वो नहीं हो सकता जो हमारे साथ कभी लड़ा ही ना हो। तो दोस्तों आपको सोचना है, आपका पहला वोट है, आप युवा है, ठीक है, मैं भी एक युवा हूँ, मेरा पहला वोट है, मैं वोट देने जाऊँगा और ज़रूर दे के आऊँगा, bobbypanwar को दे के आऊँगा, ठीक है। और पूरा कोशिश किया जाएगा जिताने का, पूरा जितना हो सकता है। और मैं हर युवा से बोलता हूँ, अपने माँ बाप को एक बार ये बात बोलना, जो वोट देने तुमसे मांगने आएंगे उनसे ये बोलना, जब डंडे पड़ रहे थे हमारे बच्चों को, जब खून की नदियाँ बह रही थी हमारे बच्चों की, तब तुम कहाँ थे, तब तुम डंडे बचाने क्यों नहीं आए? जब हमारे बच्चों को वहाँ पे कचहरी के पास सर्दियों की रातों में, उन रातों को अगर दोस्तों मैं आज भी याद करता हूँ तो बड़ा मतलब अंदर से रोना आ जाता है, ठीक है। लेकिन उन्होंने ऐसी रातों में हमें बाहर छोड़ दिया, ठीक है। हमारे हमें टॉर्चर किया, धमकाया, मतलब क्या कुछ नहीं किया, ठीक है, वो हमें पता है, ठीक है, कितना कुछ नहीं किया, ठीक है। लेकिन आप सभी का जो जोश था, प्यार था, वो हिम्मत थी, उसकी वजह से दोस्तों हम वहाँ पे डटे रहे, ठीक है। क्योंकि हमें पता था अगर हमारे साथ ये कुछ करते हैं तो आप सब लोग, पूरा uttrakhand का जो युवा है वो फिर से सड़कों पे आएगा, हमारा सपोर्ट करेगा, ठीक है। ये चीज़ें हमने दोस्तों अपने माइंड में रखी, आप लोगों को रखा। तो आज भी दोस्तों आप सभी की ज़रूरत है, आप सभी को आना है और सपोर्ट करना है। चाहे आप uttrakhand के किसी भी क्षेत्र से हो, कोई मैटर ही नहीं करता। bobbypanwar के लिए आपको आगे आना है, चाहे आप वो शेयर कर रहे हो, चाहे टिहरी क्षेत्र का कोई आपका दोस्त हो, कुछ भी हो, चाहे आप कहीं से भी हो दोस्तों, आपको इतना काम तो ऑनलाइन स्तर पर ही करना है। अगर आप ऑफलाइन नहीं आ सकते दूर से तो ऑनलाइन स्तर पे ही चाहे क्यों ना हो, आपको सपोर्ट करना है। bobbypanwar का पूरा एक पेज है फेसबुक पे, एक यूट्यूब पे पूरा, और हर जगह आपको जाना है और सपोर्ट करना है। और इस वीडियो को भी दोस्तों सभी तक शेयर करना है, ठीक है। उन बूढ़े माँ बाप तक तो ज़रूर जिनका बेटा यहाँ पे लाठी खा रहा था और आज लाठी मारने वाले हाथ जोड़कर जा रहे हैं कि हमें वोट दो। तो दोस्तों अगर हमारा जो युवा इस तरह से काम करेगा, एक साथ होके, एकजुट होके काम करेगा, तो दोस्तों ज़रूर uttrakhand विकास की ओर बढ़ेगा, ठीक है। अन्यथा दोस्तों यहाँ पे जो मेन मुद्दे हैं उनसे तो पर्दा उठाया ही नहीं जा रहा, ठीक है। यहाँ पे चाहिए क्या और क-, हो क्या रहा है, ठीक है। आए दिन हम देखते हैं सड़कें बिछती है, ठीक है, और हम खुश होते हैं, चलो भाई पेंटिंग हो गई। लेकिन अगर हम दस दिन बाद उसी सड़कों पे जाते हैं तो वहाँ पे खुदाई हो चुकी होती है। मतलब घूसखोर इतना है, जब अरे जब तुम पैसों दे के विभाग में डालोगे तो यही तो होना है। जब तुम ए ही अच्छे से नहीं बनाओगे, जे ही अच्छे से नहीं बनाओगे, तो यही तो होना है। उसके दिमाग में कुछ चलता ही नहीं है। पहले सड़कें पेंटिंग करवा देते, उसके बाद चलो जी उखाड़ो। अरे भाई कितना पैसा तुम सड़कों में लगा रहे हो, ये जनता का पैसा है, ये जनता की मेहनत की कमाई है, वो तुम इस तरह से बर्बाद कर रहे हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपने धांधलियाँ की। वहाँ पे तो चतुर्वेदी बैठाए थे, चतुर्वेदी जैसे बनाए गए, सिलेक्ट किए गए जो लोग हैं, जिन, जिसको उसने अंदर लिया होगा, जिससे उसने पैसे खाए होंगे, उस चतुर्वेदी के बनाए हुए जेई, क्या आपको लगता है कभी उसमें अकल होगी? ठीक है, और जो आदमी, जो जेई पैसे खा के चतुर्वेदी को पैसे दे के अब खुद को जेई बना सकता है, क्या वो ऐसी जगह में रहना पसंद नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। और उन्हीं की बदौलत ये हाल हो रहे हैं जो मेन रोड में पहले आपसे पेंटिंग करवा दी जाती है और एक महीने के अंदर अंदर उसको उखाड़ दिए जाते हैं, फिर कुछ लाइनें बिछा रही है, कुछ फिर क्या हो रहा है। अरे भाई, अगर तुम्हारे को बिछानी है कम से कम एक दो एक डेढ़ साल तक तो चलती है, अगर पेंटिंग हो एक डेढ़ साल तक चलती है, तब तक तो रहने दो। भविष्य के प्रोजेक्ट है, पहले बताओ भाई हम ये लाइनें यहाँ पे पेंटिंग कराने वाले हैं, अगर कुछ कोई किसी भी प्रकार की तार वाले हो या कोई भी नाली हो, अगर कुछ दिक्कत है तो अभी बताओ, हमारे पास आओ, ठीक है, उसको पहले कंप्लीट करो, देन उसके बाद बिछाओ। अरे तुमने तो मतलब मजाक बना के रख रखा है, पैसा इस तरह से तुम बर्बाद कर रहे हो। अरे दर्द हमें होता है जब हम जाते हैं ना, देखते हैं फिर से इन्होंने उखाड़ दिया, ठीक है, वो दर्द नहीं होता कि जाम लग रहा है, वो वो दर्द होता है क्योंकि हम युवा है उत्तराखंड का और हमारा पैसा, हमारे माँ बाप का खून पसीना जो कमा के पैसा टैक्स भर रहे हैं सब लोग, उनका पैसा तुम इस तरह से बर्बाद कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि तुम्हें तो सेंस ही नहीं है, तुम्हें तो नॉलेज ही नहीं है, ठीक है, जीरो स्तर का, क्योंकि तुमने तो चतुर्वेदी को पैसे दे के तुम अंदर हुए हो भाई, तुम्हें कहाँ से पता होगा, ठीक है, इस वैल्यू का कहाँ से पता होगा, क्योंकि तुम तो इतने इतने लाख रुपए दे के चतुर्वेदी को इतने इतने लाख दे के खुद का सिलेक्शन ले रहे हो, तो तुम्हें पैसों का महत्व कहाँ से पता होगा? तुम्हें तो होगा ही नहीं, और तुम्हें तो वही पैसे कमाने, तुम तो काम ही इसलिए कर रहे हो बस, तुम्हें वो पैसे वापस कमाने, फिर किसी और से भी खाने, क्योंकि तुमने तो चतुर्वेदी को पैसे दिए थे, ठीक है। एक चतुर्वेदी जेल में है, लेकिन उसके लगाए हुए बच्चे कहीं भी कोई पता ही नहीं है कहाँ है, ठीक है, ये तो हो ही नहीं सकता दोस्तों, चैलेंज के साथ बोलता हूँ, जिस दिन सीबीआई जांच होगी, कुछ ऐसी जांच अगर होती है भविष्य में, चैलेंज के साथ बोल सकता हूँ, जो चतुर्वेदी है वो सिर्फ उसी में पैसे खाए थे, ठीक है, उससे पहले खाए ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं, ये सब कुछ आपको देखना है, एक उत्तराखंड के युवा को देखना है। युवा उत्तराखंड है, युवा हम हैं, हमें देखना है इस चीज़ को। और उत्तराखंड को जब युवा उत्तराखंड अपने चरम अवस्था में आता है, तब वो एक सही दिशा में जाता हुआ उत्तराखंड हो। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।